नमस्कार दस्क्मित्रों हूं बक्तिसास सेरी नियूस मां अप्रून स्वागत करूछू समाच चैन्स तरवाद करता पहला एक नदर आतना मिख समाचारों पर अन्य सलवासना वाक्षीपा दर्गा पर उर्स संदल कारेकर्म यूजायो विरामबाद आमनों स्वागत चैन्स तरवाद करता पहला पर उर्स संदल कारेकर्म यूजायो दर्गा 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 दानाखाते कौमी एकतानी निशानी चैन्स अहीं अनेक राशनेताओ थी लईने फिल्मी करला करों आवी जुक्या चैन्स अहीं दामदूमती हिंदू मुस्लीम साथे मणी उजवे छे जवोद मी एप्रण सुक्रवालना रोज 5 आगे उर्स संदल नो कारेकर्म यूजायो हतो त्यारबाद सांजे 6 ती रातरे 10 वाग्या सुधी नियास अने त्यारबाद कवाली नो कारेकर्म यूजायो हतो जिमा दिल्हीना मस्हूर टीवी स्टार कवाली आमीर अकबर अली चिस्त और मुबाईना मस्हूर टीवी स्टार कवाली दानिश साबरी पदार्या हतो आगे उर्स संदल कारेकर्म यूजायो हतो करें उर्स स्टार करें हमारे दादरा नगर हुएली में गफूर शाब आवा का उरुस बनाय जा रहा है और 14 एप्रिल के दिन हमारे उर्दु तारिक के हिसाब से 16 रज्यब है और अंगरजी तारिक के हिसाब से 14 एप्रिल है और आज जसने गफूर शाब आवा बनाय जा रहा है और इस उरुस के अंदर सभी धर्मिक के लोग यहाँ पे हाजिर है तो आज इनकी बारगा में यकिदत मन याने सरदालों लोग इनकी बारगा में हाजिर होते और इनकी बारगा में फुल और चादर पेश करते हैं और इनसे मुराद बंद होते और आज हमारे दादरान अगर हविली में जाज कौमी एक्ता का एक जोस दिखाए दे रहा है जो अलिया लोग है उनके जरीए और उनके धुआख से हर कौम के लोग मिलके रह रहे हैं चाहे मिटाने वाले कितने भी मिटा सके खतम करने वाले कही तरह से खतम करना चाहते लेकिन धुआ का जो हमारे हिंदुस्तान के अंदर जो दुआ का जो साथ है और दुआ की जो ताकात है ये कभी मिट नहीं सकती है और कभी मिटे की भी नहीं तो हर तरह के लोग बुजरुकों से जुड़े हुए हर धार्मिक के लोग बुजरुक से जुड़े हुए तो आज हमारे हम कुस नसीब है कि आज हमारे दादरा नगर हविली में ऐसे एक बुजरू के ऐसे एक सुफी है जो साम में सिल्वास है पूरा दादरा नगर हविली है और बॉर्डर पे लेटे हुए है और इनके नजरों से सिल्वास बचा हुआ है इनकी दुआ से सिल्वास कि बात सभी कौम के लोगों को में देता हूं सबको बदाई देता हूं जितने आये उतने लोगों को भी बदाई देता हूं दिस तरह से हमारे वापी से आये हुए बलसाड से आये हुए संजान से आये हुए पालगर से आये हुए याना गुजरात और महारस हर जगा से लोग इनकी बारगा में आज यहां पर हाजरी पेश की हुए है, बस आपकी चैनल के मादियम से यही कहिना चाहता हूं, कि हम इनके खिजमतगार है, हम इनके चाहती है, इनके चाहने वाले, इनकी बारगा में खिजमत करने वाले, बस हमारे घाओं के लिए, हमारे वतन के लिए यही ना कहना चाहूंगा कि दादरा नगर हवेली के इस सुल्तान यानि के शेहनशा की बारगा में हम और ये सभी लोग मौजूद है और सेद अब्दुल गफूर शापीर रहमतुल्लाहित आले की बारगा में उनके उर्षे मुबारक की मौके पर सब हाजरी दिये हुए हैं और के दिन आज की रात पे इस वली की बारगा में हर कॉम के लोग, हर परकार के लोग, हर धर्म के लोग, हिंदू, सिख, मुस्लिम, हिसाई, हर तरह की लोग यहां आए हुए हैं और बाबा से अपने अपने तरीके पर अपनी मुहबबत का इजहार कर रहे है अपने इश्क का इजहार कर रहे है अपने प्यार का इजहार कर रहे है और सेयद अब्दुलगफूर शापीर की बारगा में हाजरी दे कर अपने दिल की मुरादों को पूरी करना चाहते हैं अपनी तमन्नाओं को पूरी करना चाहते है और आज इस वली की बारगा में इस बात का सबूत है कि जो भी हो, चाहे वो मुसलिम हो, हिंदू हो, सिखो, हिसाई हो, जो भी अपने दिल में तमन्ना लेकर इस वली की बारगा में आया है, वो अपनी मुरादों को पूरी करके ही गया है, अपनी खाली जोली को भरके ही गया ह तो आज मैं सबकी तरफ से खास करके इस दरगा के खादिम फिरोज बापू के तरफ से ये शुक्री आदा करना चाहूंगा कि आज उन्होंने इस महफिल को सजा कर इस प्रोग्राम को इनेकात करके इस प्रोग्राम को सजा कर सबके दिल की मुरादों को पूरी किया है और सबके दिल की इच्छा को पूरी किया है और इस वली की बारगा में इनको निस्बत बनाकर अल्ला की बारगा में दुआ करना चाहूंगा कि परवर्दिगार आलम यहाँ पर जितने भी लोग हाजिर है चाहे वो किसी भी धरम के है उनके सब के दिलों की तमन्ना को पूरी फर्माना और इस वली की मुहबत हमारे दिल में जगाना